हेलो फ्रेंड्स, सो अब तक के जितने भी वीडियोस आपने हमारा देखा होगा उसमें आपको ये पता चला होगा कि ऑनलाइन बिजनेस कैसे स्टार्ट करें, ऑनलाइन बिजनेस के लिए क्या चीज़ की ज़रूरत पड़ती है, ऑनलाइन बिजनेस को स्केल कैसे कर सकते हैं, ये सारी इन्फॉर्मेशन हम लोग ने अब तक वीडियोस में आपको देना चाहिए। बट ऐसे बहुत सारे हमारे पास क्वेरीज आए हैं कि आप ये इन्फॉर्मेशन उनके लिए ज़्यादातर फायदेमंद रहा है जिनका ऑलरेडी ऑफलाइन सेटअप हो। अगर मेरे पास कोई ऑफलाइन सेटअप नहीं हो बट फिर भी हम ऑनलाइन बिजनेस में आना चाहते हैं तो फिर हम क्या प्रोडक्ट्स में डील करें, किस प्रोडक्ट को हम चूज करें, ये सबसे बड़ा क्वेरी उनके लिए रहता है। सो, ये वीडियो आज उन्हीं के लिए है। तो मैं रवि रंजन आपका big faction चैनल पे फिर से स्वागत करते हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको वो रिकमेंडेड लिस्ट स्क्रीन पर शेयर कर रहा हूँ जो हमारे मार्केट प्लेस द्वारा दिया गया है और जिस कैटेगरी में आप देख सकते हैं वन टू थ्री रैंकिंग दिया हुआ है, वो कैटेगरी में अभी तक वो टॉप सेलिंग आइटम्स है। ये पर क्वार्टर निकलता है, बस मोस्टली इसमें चेंजेस उतने ज़्यादा नहीं हो सकते, तो आप ये लिस्ट शेयर कर सकते हैं। ये सारे लिस्ट हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल सकते हैं। बट ऐसे भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं जिनका डिमांड आज के टाइम पे बहुत ज़्यादा है बट डेफिनेटली सप्लाई कम है। या हम ये बात कर रहे हैं कि ऑनलाइन लोग उसको विजिट करते हैं, वॉल्यूम सर्च इंजन उसका बहुत ज़्यादा है, लेकिन नंबर ऑफ सेलिंग या फिर सेलर्स सेलिंग those product बहुत ही कम है। तो आइए उन प्रोडक्ट्स के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो इस कैटेगरी में सबसे पहला प्रोडक्ट्स आता है फ्रेम्स। जी हाँ, आजकल मैं फ्रेम्स से जाता हूँ तो फ्रेम्स बहुत सारे मोटिवेशनल फ्रेम्स हो सकते हैं, आपके खुद के पिक्चर्स के लिए फ्रेम्स हो सकते हैं। तो बहुत सारे फ्रेम्स आपके ऑफिसेज के लिए, आपके पैरेलल स्पेस के लिए, आपके घर के लिए ज़रूरत पड़ता है। तो अगर आप फ्रेम्स को यूज़ करते हैं, ऐसा आप देख सकते हैं कि फ्रेम्स बहुत अलग अलग टाइप्स के आते हैं, बट उतने ज़्यादा वेंडर्स आपको ऑनलाइन नहीं दिखते हैं। आप बोलते हैं मैं ऑफलाइन मार्केट में जाता हूँ तो मेरे पास ज़्यादा इसके नीड्स या सप्लाईज दिखते हैं, बट ऑनलाइन नहीं है। बट क्या ये हर शहर में अवेलेबल है? नहीं। तो एक फ्रेम से एक ऐसा सेक्टर है जहां पे आप अच्छा से इन्वेस्ट करके और अच्छे प्राइसिंग अर्न कर सकते हैं। इसमें इन्वेस्टमेंट ज्यादा नहीं लगता है और आप देख सकते हैं कि ये और भी अलग अलग पोर्टल्स पे 500 600 प्राइस पे बिकता भी है। दूसरा कैटेगरी हो गया वो स्लिपर्स। जी हाँ, मैं स्लिपर्स की बात कर रहा हूँ। फुटवेयर्स की कैटेगरी में एक और सब कैटेगरी होता है स्लिपर्स। मैं सारे फुटवेयर्स की बात नहीं कर रहा, मैं स्लिपर्स की बात कर रहा हूँ। जैसे कि हम लोग जानते थे कि पहले जो स्लिपर्स आते थे वो काफ़ी नॉर्मल रहते थे और वही सारे स्लिपर्स लोग यूज़ करते थे, बट आज के टाइम पे काफ़ी ट्रेंडिंग स्लिपर्स आ रहे हैं, डिजाइनर स्लिपर्स आ रहे हैं जिसको लोग पसंद करते हैं और normal activity, day to day activity में इसको यूज़ भी कर सकते हैं। लोग उस स्लिपर्स को यूज़ करके मॉल्स जाते हैं, उस स्लिपर यूज़ करके शॉपिंग्स के लिए जाते हैं। तो ये डिजाइनर स्लिपर्स के लिए डेफिनेटली मार्केट एक बहुत ही हाई है। तीसरा कैटेगरी होता है रिंग लाइट्स। जी हाँ, आजकल टिकटॉक, इंस्टाग्राम या यूट्यूब शॉर्ट्स के ज़माने में जब रील्स इतना ज़्यादा बनता है तो definitely number of content creators भी बहुत ज़्यादा हो चुके हैं। तो नंबर ऑफ कंटेंट क्रिएटर्स जब इतने ज़्यादा हो गए हैं तो डेफिनेटली वो कंटेंट कैसे बनाते हैं, रिंग लाइट इक्विपमेंट को यूज़ करते हुए।
जी हाँ, बहुत सारे कंटेंट क्रिएटर्स आजकल रिंग लाइट को यूज़ करते हैं और उसे कंटेंट बनाते हैं, उससे शूट करते हैं। तो ये एक बहुत ही हाई वॉल्यूम या फिर बहुत ही डिमांडिंग कैटेगरी हो गया है। लोग इसको परचेज चाइना से भी कर सकते हैं because China से भी काफ़ी प्रोडक्ट सप्लाई होता है और साथ ही साथ मैन्युफैक्चरर्स भी इंडिया में सेटअप कर गए हैं जो कि रिंग लाइट्स मैन्युफैक्चर करते हैं। तो जी हाँ, रिंग लाइट्स भी एक ऐसा कैटेगरी है जहां पे आप बिल्कुल उसको ऑनलाइन ला सकते हैं और डेफिनेटली आप देख सकते हैं कि आपको बिजनेस को इंस्टेंट हेड भी मिल सकता है। फोर्थ कैटेगरी, फैशन ज्वेलरी। तो फैशन ज्वेलरी जैसे मैं बात कर रहा हूँ, ये सिर्फ कैटेगरी जो मैं बात करता हूँ ये काफ़ी हाई बूमिंग कैटेगरी है आज के टाइम पे। अगर हम बात करेंगे सिर्फ डोमेस्टिक ही कैटेगरी में इस, इसका बूम नहीं हुआ है, इसकी डिमांड इंटरनेशनल मार्केट में उसी टाइप से इंक्रीज हुई है। ये हर एक मार्केट प्लेस पे एक बहुत ही ट्रेंडिंग कैटेगरी है। हमारे पास जितने भी मार्केट प्लेस से सजेशंस आते हैं या फिर उनके लीडरशिप टीम से कॉल आती है, वो यही बोलते हैं कि we need more sellers जो कि फैशन ज्वेलरी में डील कर रहे हैं, because उनका demand Indian as well as international market में काफी ज्यादा बूम पे आ गया है। तो अगर आप फैशन ज्वेलरी में डील करना चाहते हैं तो ये बहुत ही समय समय है, आप अपने प्रोडक्ट्स को ऑनलाइन लाएं और उसको यूज करें। जैसे कि इसका यूज क्या है मैं बता सकता हूं। आजकल काफी लोग डिजाइनर क्लोथ्स या फिर वेडिंग या फेस्टिव सीजन में यूज करते हैं कपड़े, तो हर कपड़े की नीड्स के लिए वो शायद महंगे ऑर्नामेंट्स नहीं खरीद सकते, तो लोग क्या करते हैं, यही फैशन ज्वेलरी को यूज करते हैं और फिर जब उसका यूज खत्म हो जाए उसको साइड भी कर सकते हैं। ये ज्यादा महंगा भी नहीं होता है, बट डेफिनेटली उनके उनके क्लोथिंग स्टाइल या कपड़ों से वो मैच करता है, इसलिए उनका जो सीजन है या वेडिंग सीजन है वो बहुत अच्छा आता है। जो फिफ्थ जो प्रोडक्ट है वो है डेकोरेटिव लाइट्स। जी हाँ, आजकल सिर्फ दिवाली के ही मौसम में डेकोरेटिव लाइट्स का यूज़ नहीं होता है। आजकल लोग इन हाउस में स्पेशली अपने हॉल के एरियाज में डेकोरेटिव लाइट्स को बहुत अच्छे तरीके से यूज़ करते हैं। एलईडी लाइट्स या फिर आप कह सकते हैं नॉर्मल जो बल्ब्स होते हैं उसको लोग यूज़ नहीं करके लोग डेकोरेटिव लाइट्स को यूज़ करते हैं, ताकि जब भी गेस्ट उनके घर पे आए, एक सोशल गैदरिंग हो, तो वो वही लाइट को यूज़ करके अपना जो पार्टी है उसका एनहांसमेंट बढ़ा सकते हैं। तो डेकोरेटिव लाइट्स भी एक बहुत ही बूमिंग मार्केट कह सकते हैं जो कि आज के टाइम पे इसका डिमांड ऑफलाइन और ऑनलाइन में उतनी तरीके से स्केल बढ़ रहा है। आप देख सकते हो कि अगर आप डेकोरेटिव लाइट्स को सर्च करोगे मार्केट प्लेसेस पे तो आपको डिफरेंट डिफरेंट वैरायटीज के डेकोरेटिव लाइट्स मिलेंगे। क्यों? क्योंकि इसका डिमांड बढ़ गया है। मैन्युफैक्चरर्स अलग अलग डिजाइन के प्रोडक्ट्स ऑलमोस्ट हर मंथ या हर क्वार्टरली इसको लॉन्च करते हैं और बहुत सारे प्रोडक्ट्स जो कि हैं वो हिट भी करते हैं इस टाइम पे। जो सिक्स प्रोडक्ट है जिसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हो वो है जिम इक्विपमेंट्स। जी हाँ दोस्तों, कोविड के एरा के आने बाद या फिर कोविड आने के बाद जिम इक्विपमेंट्स की ऑनलाइन सप्लाई काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो गई है। लोग जिम को अवॉइड करके, because W F H है, तो वो चाहते हैं कि शायद आ, काम शुरू करने से पहले या काम शुरू करने के बाद वो जिम को यूज़ करें, या फिर मंगाने के बाद यूज़ भी नहीं करते हो। मेरी तरह मैंने भी अपने कुछ जिम इक्विपमेंट्स मंगाए हैं बट मैं यूज़ नहीं करता हूँ। बट स्टिल ये मैं बात कर रहा हूँ कि इस प्रोडक्ट्स की डिमांड बहुत ज़्यादा है, तो अगर जिम इक्विपमेंट्स सही प्राइस पे लोगों के पास मिल रही है तो डेफिनेटली वो शाई नहीं कर रहे हैं इसको ऑर्डर करने के लिए। तो this is also one of the good category जहाँ पे सर्च वॉल्यूम ज़्यादा है but definitely number of sellers selling those product बहुत कम।
सेवन, होम डेकोरेटिव या फिर होम एंड इंप्रूवमेंट कैटेगरी आजकल की बहुत ट्रेंडिंग कैटेगरी हो गई है, जहां पे लोग अपने घर को सजाने के लिए अलग-अलग चीज़ों को यूज़ करते हैं। पहले बहुत ही कह सकते हैं यूनिक चीज़ नहीं आती थी, पहले हर घर में हम देख सकते थे कि you know fountain का पिक्चर्स देख रहे हैं या फिर रनिंग हॉर्सेस का पिक्चर्स है, बट आज के टाइम पे वो नहीं है। आज के टाइम पे आर्टिफिशियल प्लांट्स, स्पिरिचुअल बुद्धास के फोटोज़ या फिर स्पिरिचुअल बुद्धास के स्टैचूज़, ये सब भी आने लगे हैं, लाफिंग बुद्धास के स्टैचूज आने लगे फोर सेट्स पे। तो ये सारे कैटेगरीज वाले सब सेलर्स जो है बहुत ही कम है। तो प्रोडक्ट्स की सप्लाई ऑनलाइन में है बहुत कम, लेकिन इसका नीड या डिमांड, जैसा मैंने बार बार इस वीडियो में कह रहा हूँ, बहुत ज़्यादा है। तो अगर आपके पास यूनिक प्रोडक्ट्स हैं जो कि होम एंड डेकोरेटिव में यूज़ हो सकते हैं और जो आपके आपको ये लगता है कि शायद इसकी ऑनलाइन और ऑफलाइन डिमांड बहुत अच्छी है और आपको अच्छे प्राइस पे ये प्रोडक्ट मिल रहा है, तो डेफिनेटली आप इस प्रोडक्ट में इन्वेस्ट कर सकते हैं ऑनलाइन जाने के लिए। जो लास्ट कैटेगरी है वो है बुक्स। आपको लगता होगा कि बुक्स भी क्या कैटेगरी है जो इतना ज़्यादा सप्लाई होता है, तो जी हाँ दोस्तों, पहले तो यही बता दूं कि ऑनलाइन अमेजॉन जब भी स्टार्ट हुआ था वो बुक्स की सप्लाई से ही शुरू हुआ था। फ्लिपकार्ट भी अगर मैं बात करूं वो भी बुक्स की सप्लाई से ही शुरू हुआ था। तो बुक्स की कैटेगरी पहले भी बहुत ट्रेंडिंग थी, आज के टाइम पे भी बहुत उतनी ही ट्रेंडिंग है। हम लोग बहुत सारे ब्रेव सेलर्स की वीडियो भी किए हुए हैं जो कि ऑलरेडी बुक सेलर हैं, और आप देख सकते हैं उनकी वीडियोस में उनका खुद का कहना है कि उन्होंने दो साल के टाइमलाइन में, 1.5 इयर्स के टाइमलाइन में 25 टू 50,000 ऑफ इन्वेंट्री सोल्ड कर चुके हैं। तो सोचिए कि कितना ज़्यादा डिमांड आज के टाइम पे बुक्स का फिर भी है। तो ये बुक्स की कैटेगरी बहुत ही यूनिक कैटेगरी है जहां पे आपको जीएसटी की जरूरत बिल्कुल नहीं पड़ता, आप सिर्फ और सिर्फ पैन कार्ड से इस बिजनेस को स्टार्ट कर सकते हैं। तो बुक्स कैटेगरी हमेशा से एक हाई रनिंग या फिर हाई वॉल्यूम सर्चिंग कैटेगरी रही है ऑनलाइन मार्केट प्लेसेस पे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि ये सारे आठ प्रोडक्ट्स आपको समझ में आया होगा। ये सारे आठ प्रोडक्ट्स पे आपको उतना ज़्यादा मैं डिटेल में समझा पाया, और साथ ही साथ जो ऑलरेडी ट्रेंडिंग कैटेगरी है उसका भी लिस्ट हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिए हैं, जैसे कि मैंने आपको वो लिस्ट वीडियो के स्टार्टिंग में दिखाया था। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आप वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक एंड शेयर करें। अगर कोई भी इंफॉर्मेशन मेरे साइड से नहीं दी गई है तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में उसे मेंशन करें, ताकि हम आने वाले वीडियोस में उसको ज़रूर लेके आए और आपके क्वेरीज या इश्यूज को भी एड्रेस करें। सो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो पसंद आया होगा। Big faction से बने लेके धन्यवाद। Thank you.